आज हम डिस्कस करेंगे ai में सर्चिंग टेक्निक के बारे में। तो सर्चिंग टेक्निक में दो टेक्निक तो मैं आपको पहले ही समझा चुका हूं, डीएफएस और बीएफएस हो गया, डेप्थ फर्स्ट सर्च और ब्रेथ फर्स्ट सर्च। और ये चीज आप जो है वो आप लोग कर चुके हैं, किसके अंदर, डीएस में भी कर चुके हैं ढंग से। इटरेटिव सर्च क्या होता है और एमसीक्यू कैसे पूछे जाएंगे ai के बारे में। तो ai के बारे में आप टॉपिक को समझे, कह रहा है कि लेवल को अकॉर्डिंग चेक करता है कि आपका लेवल वाइज, जैसे एक पहला लेवल पूरा खत्म कर लिया, फिर दूसरे लेवल पे जितने आपके आ रहे हैं उनको चेक किया, फिर तीसरे लेवल पे, इस तरह से वो लेवल वाइज एक लेवल के सभी, फिर दूसरे लेवल के सभी, फिर उसके अंदर से फिर सर्च करता है, फिर ट्री को और बड़ा मानता है, फिर और बड़ा मानता है, इस तरह से वो सर्चिंग करता है। हिल क्लाइंबिंग क्या होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पेपर में पूछा जाए तो आप कहेंगे कि सर इसे जनरेट और टेस्ट मेथड कहते हैं। जनरेट और टेस्ट मेथड किसे कहा जाता है, हिल क्लाइंबिंग को कहा जाता है। किसका उपयोग लेते हैं, स्टेट स्पेस का। लूप तब तक रन होगा जब तक आउटपुट मिल ना जाए। हिल क्लाइंबिंग, आप पहाड़ पे कैसे चढ़ते, पहले पहली स्टेज क्लियर करी, रेस्ट किया, फिर दूसरी स्टेज। अगर आपको जो आप आउटपुट के लिए ऊपर चढ़ रहे हैं और आपको पहले ही मिल जाए तो आपको ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं। वो सेम ही चीज है, जनरेट करो और टेस्ट करो। तो लूप तब तक रन होता है जब तक आउटपुट ना मिल जाए। लेफ्ट टू राइट ऑपरेटर को अप्लाई करता है, मैथमेटिकल प्रॉब्लम में यूज होता है, मतलब लेफ्ट टू राइट चलेगा ट्री के अंदर और वही ऑपरेटर यूज करेगा। कुछ चीजें जहां पे ये फीचर्स होते हैं, जनरेट और टेस्ट करना, ग्रेडी अप्रोच हो गया, नो बैक ट्रैकिंग। तो कल को पूछा जाए कि हिल क्लाइंबिंग में कौन से फीचर्स होते हैं, कौन से फीचर नहीं होते हैं, तो आपको याद होना चाहिए जनरेट एंड टेस्ट हो गया, ग्रेडी अप्रोच हो गया, नो बैक ट्रैकिंग, ये तीन चीजें इसके फीचर्स होते हैं। ब्रांच एंड बाउंड सर्च, यह होता है एक से अधिक इटरेटिव पाथ अल्टरनेट होते हैं और उसमें आप बैक ट्रैकिंग का उपयोग लेते हैं। इसे ऑप्टिमाइजेशन, मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। ऑप्टिमाइजेशन होता है मतलब आप बढ़िया से बढ़िया आउटपुट को ढूंढते हैं, वो आपका ऑप्टिमाइजेशन है। और जो कम से कम प्रॉब्लम वाली जगह आप ढूंढते हैं तो वो आपका मिनिमाइजेशन है। तो एक से ज्यादा इटरेटिव पाथ आप यूज करते हैं, चीज को समझेंगे। और उसके अंदर अगर पूछा जाए कि ऐसे कौन सा है जो ऑप्टिमाइजेशन और मिनिमाइजेशन, तो आप बोलेंगे ब्रांच एंड बाउंड। ऐसा कौन सा जो बैक ट्रैकिंग यूज करता है, ये दोनों ही हो गए बैक ट्रैकिंग। कौन है जिसे इटरेटिव पाथ यूज होता है, दोनों ही टॉपिक हो गए। और किसका उपयोग लेता है, क्यू का उपयोग लेता है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट चीज है मीन एंड एनालिसिस। हम इनिशियल ऑब्जेक्ट से विभिन्न गोल स्टेट को ढूंढते हैं, मतलब आपके पास फर्स्ट पॉइंट आ गया, अब सभी डायरेक्शन में आप उस चीज को सर्च करेंगे अलग-अलग गोल पाथ के द्वारा।
फंक्शन को बार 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 कैलकुलेट करेंगे। आपने देखा यार एक आउटपुट एक फंक्शन से ये आ रहा है, दूसरा आउटपुट ये आ रहा है। तो जब आप इस तरह से उसको चेक करते हैं तो आपको पता लगता है कि नहीं, इसका तो आउटपुट ये आना चाहिए था, ये सबसे बेटर आउटपुट है, नहीं हमें तो बैक ट्रैकिंग करनी पड़ेगी, फॉरवर्ड ट्रैकिंग करनी पड़ेगी, ये सब चीज़ें आ जाएगी। तो एलन न्यूएल और हर्बर्ट एसएम अगर पूछा जाए पेपर में तो आप बता सकते हैं कि इन्होंने इसको खोजा था। बैक ट्रैक सर्च क्या होता है? ये भी यूनिफॉर्म सर्च है, सिस्टमेटिक तरीका है, नेचुरल सर्चिंग करता है। ज्यादातर कहाँ यूज होता है? पजल गेम। पजल गेम में क्रॉस वर्ड में आपको बैक ट्रैकिंग की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट है A, A star, A O star. A होता है एफ जी एच, तीन फंक्शन आप लेते हैं, एक ओपन हो गया, एक क्लोज फंक्शन हो गया, और उसके द्वारा आप जी सक्सेसर हो गया, एस सक्सेसर, मतलब दो फंक्शन के रिजल्ट को मिलाकर आप ये पता करते हैं कि हमारा लास्ट आउटपुट क्या आएगा। ए स्टार, कोई पूछे कि सर ए स्टार या एमसीक्यू में पूछा जाए ए स्टार किसका स्पेशलाइजेशन है? डीएफएस का, डेप्थ फर्स्ट सर्च का, मतलब डेप्थ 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 जो मैं आपको बता चुका हूं कई बार। पूछा जाए शॉर्टेस्ट पाथ, दो चीजें आ चुकी है शॉर्टेस्ट पाथ में, ए स्टार भी आ चुका है, और अल्टरनेट पाथ को सेलेक्ट कौन करेगा? ए स्टार। ओपन और क्लोज लिस्ट बनाता है, ए भी बनाता है, ए स्टार भी बनाता है। मॉडिफाइड वर्जन है इटरेटिव डिपिंग का। उसके बाद ये तीन कंडीशन होती है, डोमिनेंस प्रॉपर्टी, मतलब दो पाथ के बीच तुलना करता है और जो सबसे बेटर है वो, जैसे दो ऑप्शन आपके पास है, दो गोल आ गए तो आप उसमें से एक गोल को क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। इसी तरह से कंप्लीटनेस कंडीशन, ये सॉल्यूशन मिला टर्मिनेट, अब कंपैरिजन करने की कोई जरूरत नहीं, और ये पता करता है सबसे हाई कॉस्ट क्या पड़ रही है, कॉस्ट इफेक्टिव मेथड क्या है, वो होता है ऑप्टिमल प्रॉपर्टीज। एओ स्टार, आप प्रॉब्लम को डीकंपोज करते हैं, छोटे-छोटे हिस्सों में बांटते हैं, फिर आप उस पर काम करते हैं। जैसे मान लो आप कहते हैं भाई मुझे पेपर पास करना है, तो तीन तरीके हो सकते हैं, चीटिंग भी कर सकते हो, हार्डवर्क भी कर सकते हो, और फिर पेपर को पास करने कर सकते हो। तो तीन तरीके हो गए, तीनों में आपने एक बेसिकली उसको डिवाइड कर दिया। तो ए तथा ए ओ स्टार दोनों ही इन्फॉर्म सर्च टेक्निक है। तो पूछा जाए ए और ए ओ स्टार किस प्रकार की सर्च टेक्निक है, इंफॉर्मेशन देने वाली है, इन्फॉर्म सर्च टेक्निक है। और श्योर सॉल्यूशन कौन सा देता है, ए और ए ओ स्टार। ऑप्टिमल सॉल्यूशन कौन देता है, ए ओ स्टार। अगली प्रोलॉग प्रोग्रामिंग है जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। और लास्ट प्रोलॉग में तो कुछ खास नहीं है। कौन सा साइंटिस्ट था, एलन क्लेमरर, जो क्वेश्चन एमसीक्यू का बन सकता है। मेन चीज है वो है हमारी एक्सपर्ट सिस्टम, जो हम लोग अगले वीडियो में देखें।